आदाब Goenkans, उर्दू क्लास में आप सबका खुश आमदीद हो। प्यारे बच्चों, आप सबने पता है हमारा मौजू मेराज उर्दू ग्रामर से है। मौजू का नाम है हरफ। आज की तारीख है बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस। प्यारे बच्चों, हमने आपको हरफ के मुतालिक जानकारी दी हुई है। आज हमने एक वर्कशीट लिया हुआ है। आए हम आपको बता दें आज का काम आपने किस तरह से अपनी कॉपियों में कलम बंद करने की कोशिश करनी है। ये काम आप अपनी उर्दू कॉपी पर साफ साफ लिखने के बाद ज़हनशीन भी करेंगे। आए सवाल की ओर बढ़ेंगे हम। नीचे दिए हुए जुमलों में हरफ तलाश करके पहले खत कशीदा करें और फिर सामने लिखिए मिसाल के मुताबिक। प्यारे बच्चों, आपको कुछ जुमले नज़र आ रहे हैं, आपने इनको एक एक करके पढ़ना है, समझने की कोशिश करनी है और देखना है इसमें कौन सा हरफ कहलाएगा, उसको खत कशीदा करना है और सामने फिर लिख देना है। आए हम मिसाल के तौर पर एक जुमला पढ़ेंगे, पहले देखेंगे कि किस तरह से हल किया गया है। बाजिला कलम से लिखेगी, इस जुमले में से हरफ कहलाएगा। इस तरह से खत कशीदा करके आपने सामने लिख देना है। आए हम एक एक करके बाकी जुमले भी पढ़ेंगे। दूसरा जुमला है मैंने रोटी खाई। इस जुमले में आपने देखना है कौन सा हरफ कहलाएगा, खत कशीदा करें करके हम सामने लिख देंगे। बिल्कुल शाबाश, बताए इसमें ने हरफ कहलाएगा, खत कशीदा करके हम सामने लिख देंगे। बिल्कुल। आगे जाएंगे हम तीसरे जुमले की ओर। अहमद की माँ डॉक्टर हैं, बताइए इस जुमले में कौन सा हरफ कहलाएगा। बिल्कुल इसमें की हरफ कहलाएगा, खत कशीदा करके हम सामने लिख देंगे। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे हम। ये सारा का बैग है, बताइए इसमें कौन सा हरफ कहलाएगा। बिल्कुल शाबाश, इसमें का हर हरफ कहलाएगा, इसको खत कशीदा करके सामने लिख देंगे। अगले जुमले की ओर बढ़ेंगे। असलम के पास खरगोश हैं, बताइए इसमें कौन सा हर्फ कहलाएगा। बिल्कुल इसमें के हर्फ कहलाएगा, खत कशीदा करके सामने लग लिख देंगे हम। छठे जुमले की ओर बढ़ेंगे। अकबर जम्मू से आया है, बताइए इसमें कौन सा हर्फ कहलाएगा। बिल्कुल शाबाश, इसमें से हर्फ कहलाएगा, खत कशीदा करके हम सामने लिख देंगे। अगले जुमले की ओर बढ़ेंगे। मैंने खाना खाया, बताइए इसमें कौन सा हर्फ कहलाएगा। बिल्कुल इसमें ने हर्फ कहलाएगा, खत कशीदा करके सामने लिख देंगे। अगले और आखिरी जुमले की ओर बढ़ेंगे। गिलास में पानी है, बताइए इसमें कौन सा हर्फ कहलाएगा। बिल्कुल इसमें में हर्फ कहलाएगा, खत कशीदा करके हम सामने लिख देंगे। प्यारे बच्चों, ये रहा आज का वर्कशीट। उम्मीद करते हैं आपने अच्छी तरह से ज़हनशीन किया होगा किस तरह से आपने अपने उर्दू कॉपियों में कलम बंद करना है और ज़हनशीन करने की कोशिश करनी है। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।